अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली इंशाल्लाह आप सब लोग ठीक होंगे। मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ और मैं जा रही हूँ ग्रोसरी करने। तो एक्चुअली मैंने सोचा आप लोगों को दिखाती हूँ ग्रोसरी करना और लाइन में लगना कितना लंबा रास्ता होता है, बहुत मुश्किल हो जाती है बाहर ग्रोसरी करने में, क्योंकि लाइनें बहुत लंबी होती है, सिक्स फीट डिस्टेंस रखा हुआ है और उसके हिसाब से हम लोगों को डालना, मतलब उसके हिसाब से हम लोगों को अंदर वो लोग भेजते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों के लिए भी यहाँ पर सबके लिए, लेकिन हमारी ही आसानी की वजह से, हम लोगों की वजह से उन लोगों ने हमारे लिए लाइफ ईजी की है ताकि हम लोगों को कोई परेशानी नहीं हो किसी तरीके की। तो चलिए आप लोगों को टाइम वेस्ट नहीं करती हूँ, दिखाती हूँ क्योंकि हम कितनी लंबी लंबी लाइनों में लगकर जाते हैं अंदर ग्रोसरी करने और मतलब ग्लव्स पहनते हैं। इसके यहाँ पर अभी रूल्स बना दिया है कि आप जब तक ग्लव्स और मास्क नहीं पहनेंगे तब तक आपको स्टोर में एंटर नहीं होने दिया जाएगा। तो इसलिए आपके पास अब चॉइस नहीं है, तो आपको पहनना ही पहनना है। तो चलिए।
सो गाइस, आप लोग देख सकते हैं हम लोग जाने लगे थे वॉलमार्ट। वॉलमार्ट में ग्रोसरी करनी थी कुछ, मतलब यानी कि वहाँ पर सभी कुछ मिलता है, जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। तो इसीलिए हम लोगों को बस, और हमारे घर से बहुत करीब भी है, मतलब वॉकिंग डिस्टेंस पर है, लेकिन फिर भी इतना भी करीब नहीं है कि हम मतलब यानी कि एटलीस्ट वन माइल तो होगा ही होगा, और वन माइल से बड़ा ज़्यादा ही होगा, वन माइल से मतलब ज़्यादा ही होगा, थोड़ा दूर ही है, करीब नहीं है। मतलब फिर भी ये है कि अगर आपको वॉक करनी है तो आप जा सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं कि इधर मैंने लाइन में आकर लग गई हूँ, और ये लाइन आप देख सकते हैं कि कितनी लंबी लाइन है और छः छः फीट के हिसाब से खड़े हैं लोग दूर। और मतलब यानी कि अगर लोग अंदर काउंट करके भेजते हैं, अंदर कितना बड़ा स्टोर है आप ये देखिए, और इसके अंदर दस लोग से ज़्यादा हो नहीं सकते। और मतलब अगर दो लोग बाहर आएंगे तो दो लोग अंदर जाएंगे, चार लोग बाहर आएंगे तो चार लोग अंदर जाएंगे। इस तरीके से वो डोरमैन खड़ा है और वो खड़ा होकर हमको अंदर जाने देता है, मतलब मेक श्योर करके ना कि हम लोग जैसे आ, मतलब ज़्यादा लोग अंदर नहीं चले जाएं। तो आप लोग देख सकते हैं कि लाइन कितना मतलब दूर से घूम कर आ रही है, और साथ में इधर दो लाइनें बनाई हुई हैं ताकि इधर से घूम कर आकर फिर दोबारा से घूमें फिर वापस अंदर जाएं। मतलब यानी कि काफ़ी बहुत लंबा रास्ता कर दिया है इन लोगों ने, लेकिन करना पड़ता है क्योंकि इसके अलावा कोई ऑप्शन भी नहीं है। और ये सब हमारी ही बेहतरी के लिए हैं कि बहुत अच्छी बात है, ये चीज़ सोच के तो खुशी होती है कि चलो ठीक है एक दूसरे के साथ थोड़ा दूर रहें। इधर मैं आपको आकर ही दिखा रही थी वेजिटेबल का सेक्शन है, फ्रोज़न वेजिटेबल, तो मतलब यानी कि ज़्यादा भरा हुआ नहीं था, खाली था, वो आपको दिखा रही थी। बाकी जो नॉन वेज आइटम थे वो थे, मतलब चिकन वगैरह नगेट्स वगैरह थे, लेकिन वेजिटेबल खाली थी ज़्यादातर।
तो इधर मैं आपको ये दिखा रही थी कि बाकी सीरियल वगैरह जो होते हैं बच्चे खाते हैं तो ये उनका सेक्शन था। इधर ये ग्रीन टी वगैरह थी सारी। तो मैं देख रही थी कि मैं सोच रही थी मुझे क्या चीज़ चाहिए, क्या चीज़ नहीं चाहिए, क्योंकि एक दफ़ा अगर निकल कर आते हैं वीक में तो सोचते हैं कि सभी कुछ ले जाएं और यहाँ पर हम लोग हर चीज़ मिलती है तो लेकर जा सकते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि दोबारा नहीं आएंगे तो नहीं मिलेगा। ये दालों का और राइस का सेक्शन था तो वो भी खाली पड़ा है, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं है, लोग आके लेकर जाते हैं कि लोगों के जहन में डर ऑलरेडी बैठ चुका है कि अभी और पता नहीं कितने दिन चलेगा, क्योंकि आगे कुछ इतना अच्छा दिख रहा नहीं है, तो लोगों को आइडिया नहीं है। तो ये देख रहे हैं आप आइल्स खाली पड़ी हैं, मतलब बहुत ज़्यादा आइल्स भरी हुई नहीं है। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले हर चीज़ फुल होती थी, मतलब कभी कोई आइल्स हमने खाली देखी नहीं थी। अब जब से ये वायरस का हुआ है तब से मतलब लोग चीज़ें लाते हैं और फ़ौरन ले जाते हैं, लेकिन फिर भी मिल जाती हैं। अगर आप नेक्स्ट चक्कर में जाओ तो वहाँ पे हर चीज़ अवेलेबल होती है, ऐसा नहीं है कि कोई चीज़ नहीं मिल रही। ये आपको मैं नैपकिन का सेक्शन दिखा रही थी, टिश्यू नैपकिन तो यहाँ पर लोगों के पास ऐसे हो गए हैं कि बस जैसे ला कर रखते हैं और गायब हो जाते हैं। आप देख सकते हैं पूरी आइल खाली पड़ी है, मतलब दिख ही नहीं रहे हैं, बस वो लोग खड़े रहते हैं कि अगर जैसे वो लोग लेकर आएंगे नैपकिन बाथ टिश्यू तो फ़ौरन से लोग उठा कर ले जाएंगे। तो इधर मैं अपने ये डस्टबिन में के लिए गार्बेज बैग देख रही थी, ये गार्बेज बैग का सेक्शन है। तो क्योंकि हर चीज़ घर की ज़रूरत होती है तो वो चीज़ लानी ही पड़ती है, चाहे दस दिन में लाएँ, चाहे पंद्रह दिन में, चाहे आठ दिन में। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हर चीज़ का मतलब यानी कि एक ज़रूरत होती है। आप सोचें कि पूरा पाँच छः महीने की सामान ग्रोसरी घर में रख कर बैठ जाएं, ऐसा हो नहीं सकता। आपको मतलब किसी ना किसी काम के लिए बाहर जाना ही पड़ता है। तो इसीलिए ये मैं आपको दिखा रही थी, मतलब लॉन्ड्री का सेक्शन है ये। इधर सारे सर्फ वगैरह होते हैं और डिश वॉशर लिक्विड वगैरह भी इधर ही होते हैं। तो मैं मुझे यहाँ से सर्फ चाहिए था, मैंने सर्फ लिया था यहाँ से। तो ये मैं ऑलरेडी लेकर वापस आ रही थी। मुझे समझ में मतलब सोच रही थी कि मैं और क्या क्या लूँ, तो मैं चाह रही थी कि सब कुछ मैं लेकर चली जाऊँ। इधर ये मेकअप का सेक्शन था, हालांकि ज़रूरत नहीं है, लेकिन मेकअप देख के तो दिल चाहता ही है कि बंदा रुक जाए, कुछ ना कुछ देख ले। और मैं सोच रही थी कि ज़रा भी कोई लिपस्टिक के नए शेड वगैरह आए हैं या नहीं। यहाँ से हम लोग डन हो चुके थे, वापस जा रहे थे। अब हम लोग जा रहे थे देसी ग्रोसरी की तरफ। देसी ग्रोसरी से मतलब होता है मतलब हमारी एशियन ग्रोसरी, मतलब जिसे जो हम लोग मिर्ची, दालें, हल्दी, ये सब चीज़ें उधर वॉलमार्ट में भी मिलती हैं, लेकिन हम लोग यहाँ से लेते हैं। ये आप देख रहे हैं, देख सकते हैं मैंगो आ गए थे, तो मैं ये मैंगो देख रही थी, तो सोच रही थी मैं कि मीठे होंगे या नहीं होंगे, बट फिर भी मैंने ले लिए थे कि चलो लेके ट्राई तो करना ही पड़ेगा। तो ये देसी ग्रोसरी है, आप लोग देख सकते होंगे फ़र्क इसके अंदर कोई ख़ास फ़र्क नहीं होता, लेकिन दिल को तसल्ली होती है क्योंकि हमको हलाल चिकन, हलाल मीट वगैरह यहाँ से मिलता है, इसलिए हम लोग यहाँ पर आते हैं। यहाँ से भी हम लोग डन हो गए थे। अब हम लोग घर की तरफ वापस जा रहे थे और आपने देखा कि देसी ग्रोसरी में भी कोई रश नहीं था, मतलब कुछ भी लोग बहुत डर रहे हैं, सोच सोच के बाहर निकलते हैं, मतलब इतना ज़्यादा यानी कि निकलते में डरते हैं। जब कहीं पर भी जाएंगे तो आपको लोग नहीं दिखेंगे, वरना पहले हम कहीं पर भी जाते थे, मतलब किसी ग्रोसरी स्टोर में या किसी शॉपिंग उसमें तो काफ़ी लाइनें लगी होती थी, लेकिन अब हर जगह खाली दिख रहा है, मतलब सन्नाटे जैसा दिख रहा है। तो इस अब अल्लाह करेगा तो इंशाअल्लाह।
एज ए सून पॉसिबल के ठीक हो जाएगा सारा। और बट अभी तक के लिए तो ऐसा कुछ आसार दिख रहा ही नहीं है, हमेशा दो वीक का कह के और आगे बढ़ा देते हैं। तो अल्लाह से कि कितने दिन में होता है, बट अल्लाह से अच्छी उम्मीद तो है। वैसे भी अब रमज़ान लगने वाले हैं, तो इसीलिए मैंने सोचा था कि ग्रोसरी भी कर लेती हूँ और कुछ चीज़ें ज़रूरत की रहती हैं लेने के लिए तो वो भी ले लेती हूँ, ताकि कम से कम फर्स्ट वीक में बाहर नहीं जाना पड़े। लेकिन फिर भी कोई ना कोई चीज़ की ज़रूरत रहती है। तो ये आप लोग देख सकते हैं कि रास्ते में भी सारा मतलब समर लगने वाला है। हमारे यहाँ भी सर्दी बिल सर्दी है, गर्मी बिल्कुल भी नहीं आई है, तो फिर भी ग्रीनरी हो गई है, तो नज़रों को देखकर अच्छा लगता है काफ़ी कि मतलब हर तरफ ग्रीनरी है और बहुत मतलब क्लीन तो हमेशा से ऐसा ही दिखता है, लेकिन यह है कि ग्रीनरी हो गई है। पहले टहनियाँ थी और अब इसमें लीव्स आ गए हैं, तो अच्छा लगता है देख कर के बहुत। लेकिन इस साथ में ये भी लगता है कि हाँ रास्ते में कोई ट्रैफिक नहीं है, कोई गाड़ियाँ नहीं हैं, हमको लगता है कि हम ही अकेले जा रहे हैं। लेकिन आप लोग देख सकते हैं फिर भी थोड़ा बहुत ट्रैफिक दिखता है, बहुत ज़्यादा नहीं है, मतलब थोड़ा बहुत है। इधर मैं आपको दिखा रही थी कि मैं और महक थे, हम लोग दोनों ही ग्रोसरी करने गए थे। महक अपने घर के लिए गई थी ग्रोसरी करने, मैं अपने घर के लिए ग्रोसरी करने गई थी। ऑलमोस्ट ही हम लोग अपने घर के करीब पहुंचने वाले हैं और बस इसके बाद फिर मैं अपने घर में आ जाऊंगी। घर में आकर आप लोगों को दिखाऊंगी कि मैं क्या ग्रोसरी कर कर लेकर आई हूँ। तो आप लोग भी देख सकते हैं। अगर आप लोगों को मेरा एक व्लॉग अच्छा लगता हो प्लीज़ कमेंट्स किया कीजिए, मुझे बहुत खुशी होती है जब आप लोग कमेंट्स करते हैं, तो मेरा दिल चाहता है फिर कुछ ना कुछ आपको दिखाऊं करके, और कोशिश करती हूँ कि कुछ अच्छा दिखाऊं, हो सकता है आप लोगों को कुछ अच्छा लगे। तो प्लीज़ लाइक कीजिए कि लाइक्स किया कीजिए और थम्स अप दिया कीजिए, क्योंकि इससे मुझे बहुत खुशी होती है। आप लोगों को लिए कुछ करने के लिए मेरा हमेशा दिल चाहता है कि मैं आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ नया करके दिखाती रहूँ। तो आप लोग देख सकते हैं कि मेरे घर का एरिया आ गया है, बिल्कुल कॉर्नर पर ही मेरा घर है और बस हम लोग यहाँ पर पहुँच चुके हैं ऑलरेडी। तो बस इसके बाद मैं आपको घर के अंदर जाकर दिखाती हूँ कि अब घर के अंदर हम लोग जाकर क्या करते हैं। ये आप लोग देख सकते हैं कि मैं घर के अंदर आ गई थी। ये मेरे बेटे हैं फ़हद, और मैं अपना मास्क उतार रही थी। मास्क पहनकर ग्रोसरी करना बहुत मुश्किल हो जाता है, नाक के ऊपर खुजली होने लगती है, फेस के ऊपर खुजली होने लगती है, पसीना अंदर आता है, हमारी अपनी स्टीम अंदर हमारे चेहरे के ऊपर लग रही होती है। तो मैं आपको बता रही थी, ये मैं ब्लेंडर लेकर आई थी जो कि लाना मुझे ज़रूरी था। एक्चुअली ब्लेंडर था मेरे पास, लेकिन मैंने सोचा कहीं ख़राब नहीं हो जाए, छोटा था इससे, तो इससे पहले ही मैं ला कर रख लेती हूँ क्योंकि रमज़ान आ रहा है, ये सेल में भी था तो इसी रीज़न से मैंने ले लिया था। ये मिल्क है, मिल्क के गैलन थे ये, तो ये तीन चार लेकर आ गई थी क्योंकि मतलब यानी कि ख़त्म नहीं हो जाए तो एक वीक मेरा निकल जाएगा। और ये जूस थे, ये मैंने देसी ग्रोसरी से लिए थे। तो ये मैंगो के जूस होते हैं, ये पीने में बच्चों को अच्छे लगते हैं। ये मैंगो थे, आप लोगों को दिखा रही थी कि जिस तरीके से, क्योंकि बच्चे जो पीते हैं जूस यही वाला जूस पीते हैं। ये हैवी क्रीम थी, ये टी रस थे, बच्चे चाय के साथ खाते हैं। ये टिश्यू थे।
जो सॉफ्ट टिश्यू होते हैं तो ये भी ज़रूरत रहती है यहाँ पर हर चीज़ की। ये मैंने अपने लिए शर्ट बाई की थी वॉलमार्ट से, ये कुकी थी बच्चों के लिए, मतलब दोनों बेटे मेरे खाते हैं शौक से, तो उनके लिए कुकी थी, चाय से मतलब खाते हैं और फिर अगर कहीं बाहर जाना होता है तो साथ में पैकेट ले जाते हैं। ये स्ट्रॉबेरी थी, स्ट्रॉबेरी अच्छी आई हुई है काफ़ी हमारे यहाँ, तो मतलब मीठी भी है तो, और बच्चों को मैं शेक भी बना कर देती हूँ स्ट्रॉबेरी का और बनाना का, तो इसलिए लेकर आई थी। और ये आप देख सकते हैं कि बनाना भी निकल आए थे साथ में ही। ये मैंने टमाटो कैन वगैरह लिए थे क्योंकि कैन बहुत अच्छे होते हैं, ऑर्गेनिक होते हैं, इसके अंदर कोई मिलावट नहीं होती। तो घर के अंदर अगर मतलब बहुत ज़्यादा मैं टमाटर नहीं रख सकती हूँ तो मैं एक कैन रख लेती हूँ, ताकि घर में कुछ भी यानी कि खाना बनाऊँ तो उसके अंदर मैं कैन ऐड कर देती हूँ। ये गार्बेज बैग थे, आप लोगों को वहाँ पर दिखाया था मैंने कि मैं ले रही हूँ। ये टमाटो के क्रश टमाटो थे, टमाटो प्यूरी थी, ये टमाटो पेस्ट था, मतलब सारे ही कैन लेकर आई थी मैं कि काफ़ी मतलब, और इस ये इतने हैं कि मेरे आराम से पंद्रह दिन निकल जाएंगे। तो थोड़े बहुत टमाटर ले लेती हूँ, थोड़े बहुत कैन ले लेती हूँ। तो इस तरह ये रूह अफ़ज़ा था, रूह अफ़ज़ा तो ऐसा लगता है कि हमारे यहाँ रमज़ान के ऊपर बस फ़र्ज़ हुआ है कि रूह अफ़ज़ा के बगैर रमज़ान पूरे नहीं होंगे हमारे, तो रूह अफ़ज़ा ज़रूर आता है हम सबके घरों में। और आप लोग देख सकते हैं ये एप्पल थे, ऑर्गेनिक थे, ये मैं आपको दिखा रही थी क्योंकि ऑर्गेनिक एप्पल अच्छे होते हैं, वेजिटेबल थे, बैग लेकर आ गई थी मैं वेजिटेबल के, एवोकाडो था, ये भी बहुत अच्छा होता है।
आज मैंने ग्रोसरी की थी, एक्चुअली रमज़ान आने वाले हैं तो मैंने सोचा कि जल्दी से ग्रोसरी कर लेती हूँ, क्योंकि ग्रोसरी रमज़ानों के अंदर जाना थोड़ा सा मतलब शुरू के रमज़ान होते हैं तो थोड़ा जाना ऐसा होता है कि मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए लाना था सारा सामान। आप लोगों ने देखा मैं रूह अफ़ज़ा वगैरह लेकर आई थी, मतलब देसी ग्रोसरी भी गई थी और वॉलमार्ट भी गई थी, तो वहाँ से दोनों जगह से चीज़ें बाय करी थी। होपफुली आपको मेरा ये व्लॉग अच्छा लगा हो, अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट्स कीजिएगा, थम्स अप दीजिएगा, कमेंट्स करते हैं मुझे बहुत अच्छा लगता है, अच्छी मोटिवेशन मिलती है, दिल चाहता है आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ करके और नया दिखाऊँ। तो प्लीज़ मुझको कमेंट्स में बताइए कि आपको मेरा व्लॉग कैसा लगता है, अच्छा लगता है तो प्लीज़ मुझे बहुत खुशी होगी। तो इंशाअल्लाह फिर आपसे मुलाकात होती है नेक्स्ट व्लॉग में। आज के लिए इतना ही, तो अल्लाह हाफिज़।